wifistudy चैनल पर। wifistudy is a part of Unacademy. नमस्कार सभी को, जितने भी मेरे स्टूडेंट्स जो है अभी क्लास में आए हो, आज टेस्ट पे बहुत अच्छे से फोकस करना, क्योंकि भाई आज है तीस तारीख, कल एक तारीख और दो तारीख से आपके पेपर स्टार्ट। थोड़ी मेहनत और करनी पड़ेगी, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। एक बार लिखिए, आवाज़ आ रही है प्रॉपरली, ऑडिबल हूँ मैं आप सभी को, जल्दी से बताइएगा, फिर हम स्टार्ट करेंगे सेशन को। बेहतरीन टेस्ट होगा, एज ऑलवेज चैलेंज पे फोकस करेंगे और क्वेश्चन जो है लगातार सोल्व करेंगे। अगर आपका सिलेबस कवर नहीं हुआ तो ये सौ चैप्टर आपके सिलेबस है, आप इसको जरूर कवर करें। इसमें से अगर आप दस पंद्रह चैप्टर भी पढ़ के जाते हो तो आपकी परफॉर्मेंस अच्छी होगी, ठीक है। मेरा Telegram Aman sir wifistudy official है, इस पे चले जाओ, आपको कंटेंट मिल जाएगा। सौ चैप्टर आपके लिए आसान रहेगा। आपको अगर रिवीजन मारनी है, पीछे का साल का आपने बहुत कुछ पढ़ा हुआ है, लेकिन अब आप पीडीएफ से रिवाइज करना चाहते हो वो आप कर सकते हो, ठीक है, आपके लिए फायदेमंद है। अनअकैडमी का ये जो ऑफर है थर्टी परसेंट वाला, ये आज आज लास्ट है मेरे भाई। पचास percent plus twenty five percent, twenty five percent मेरे लाइव अमन कोड से डिस्काउंट आ जाएगा। ये जो है मौका मत छोड़ो, नए बैचेस हैं, एसएससी गोल सिलेक्ट करो, कोड लाइव अमन से ट्वेंटी फाइव परसेंट डिस्काउंट भी ले लो, ठीक है। ये मौका है आप सभी के सामने। अच्छा, ये नया बैच है, ये वाला बैच जो है नया आया, तो इस बैच में यूटिलाइज कर सकते हो, और भी बहुत सारे बैचेस हैं। चलिए अब हम टेस्ट स्टार्ट करते हैं। मैं आपको एक टेस्ट का सिनेरियो बता दूं जो आपको करना है, जिस पे आप अटेम्प्ट करोगे। पहला है दस में से सात, दूसरा दस में से आठ, तीसरा दस में से नौ, चौथा जो है दस में से दस। ये टेस्ट कर लोगे, पास हो सकते हो, यस लिख दो। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी के सामने, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का कौन सा क्वेश्चन हो गए। हाँ ठीक है, यहां से करेंगे। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने दस में से सात लाने, बताइए। जलदापारा नेशनल पार्क जो है ये कौन सी स्टेट में है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। भाई समय बर्बाद मत करो, दस में से सात का चैलेंज पूरा करते ही दस में से आठ पे आएंगे, फिर दस में से नौ पे आएंगे, फिर दस में से दस पे आएंगे, क्योंकि जितना टेस्ट हो जाए उतने बढ़िया है ना। चलिए तो पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने वेस्ट बंगाल, इस क्वेश्चन का आंसर। दूसरा क्वेश्चन देखिए, Kakrapar atomic power station caps कहां पे, जल्दी से बताइएगा। सर ये ब्लैक सीरीज कब तक चलेगी? ये ब्लैक सीरीज चलेगी आपकी तीन से चार तारीख तक, जब तक आपके एमटीएस के एग्जाम स्टार्ट नहीं हो जाते, ठीक है। क्या पता थोड़ा और आगे भी चलाएं, क्योंकि इस सीरीज से क्वेश्चन बहुत बन रहे हैं भाई, ठीक है। पहले भी बहुत एग्जाम्स हुए हैं जिसमें ब्लैक सीरीज से बहुत क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। सुबह नौ शाम को सात बजे वाली क्लास में, उसमें ब्लैक सीरीज चलाई थी। चलिए आंसर के इस क्वेश्चन का, गुजरात इस क्वेश्चन का आंसर है। तीसरा क्वेश्चन, जगदलपुर एयरपोर्ट कौन सी स्टेट में, बताइए। अभी आपका सामने जो स्क्रीन पे है ना टेस्ट है, लगातार क्वेश्चन सोल्व करने हैं, एक्यूरेसी पे ध्यान देना, एक क्वेश्चन तीन नंबर के हिसाब से। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जगदलपुर एयरपोर्ट जो है ये कौन सी स्टेट में, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, कमेंट करिए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का।
चलो तो एक आसान क्वेश्चन है, आंसर है इस क्वेश्चन का छत्तीसगढ़ इस क्वेश्चन का आंसर। चौथा क्वेश्चन देखिएगा, हाइड्रोजन बॉम्ब जो है वो किस प्रिंसिपल पे काम करता है? जो भी बच्चा अभी तक मुझसे नहीं जुड़ा ना, मेरे टेलीग्राम है Aman sir wifistudy official, उसमें जुड़ जाना, क्योंकि बैकअप जो है वो कंटेंट आपके लिए अवेलेबल मैंने करा दिया है। और हर बच्चे को बैकअप लेना चाहिए कि सौ चैप्टर पढ़ ही लें, कुछ ना कुछ तो कर ही लें, पेपर में जा रहे हैं तो, है ना, दस चैप्टर पढ़ने, बीस चैप्टर पढ़ने, तीस चैप्टर पढ़ लें, जितने हो सके उतने पढ़ लें, है ना। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? न्यूक्लियर फ्यूजन इस क्वेश्चन का आंसर है, फ्यूजन मत लगाओ यार, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन देखिएगा, नालंदा महावीरा साइट कहाँ पे है? इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। फ्यूजन क्यों लगा रहे हो? हाइड्रोजन बॉम्ब एटॉमिक बॉम्ब से बहुत ज्यादा खतरनाक होता है और वो फ्यूजन की कैटेगरी में आता है, ठीक है, है ना। चलिए तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का? नालंदा महावीरा साइट जो है ये कहाँ पे है? बिहार में, बिहार। चलिए छठा क्वेश्चन आप सभी के सामने, इंटरनेशनल गोल्फ फेडरेशन के हेडक्वार्टर कहाँ पे, जल्दी से बताइएगा। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा। गोल्फ फेडरेशन कहाँ पे? आप में से किस किस का एमटीएस का exam है? एमटीएस लिखिए, जिस जिसका एमटीएस का exam है, जल्दी से जल्दी से एक बार लिखिएगा एमटीएस का exam जिस जिसका है वो लिखना है एक बार कमेंट बॉक्स पे, सर हमारा एमटीएस का exam है, थोड़ा सा पता चले कितने स्टूडेंट हैं जो एमटीएस के लिए अपीयर होने वाले हैं। हम थोड़ा सा फोकस तो करेंगे। देखो चलिए, है ना, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर है लुजैन स्विट्जरलैंड इस क्वेश्चन का आंसर। सातवां क्वेश्चन देखिएगा, कोविड नाइनटीन पर एक किताब लिखी गई, सभ्यता का संकट और समाधान, सभ्यता का संकट और समाधान, ये किसने लिखी थी? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? सभ्यता का संकट और समाधान। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन है कैलाश सत्यार्थी। आप कैलाश सत्यार्थी क्योंकि एक नोबेल प्राइज विनर हैं तो इनकी लिखी हुई किताब क्वेश्चन आ सकता है। ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है उसके एडवोकेट भी घोषित किए गए, इस वजह से भी इन पे क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। इनको किस चीज में, किस फील्ड में नोबेल पुरस्कार मिले ये भी क्वेश्चन आ सकता है। बताइए थर्मल इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए कौन से टाइप का कोयला बेस्ट होगा? जल्दी से बताइए कौन से टाइप का कोयला जो है बेस्ट होगा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से कमेंट करिए, बताइए थर्मल इलेक्ट्रिसिटी के लिए कौन से टाइप का कोयला बेस्ट होगा। और जो सबसे बेहतरीन कोयला होगा वही बेस्ट होगा ऑब्वियसली, <coughs> है ना, अगर बिजली उत्पादन करना है। और तो एंथ्रासाइट बेस्ट क्वालिटी है, एंथ्रासाइट बेस्ट क्वालिटी है, है ना। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है ये नौवां क्वेश्चन देखिएगा, सोनारी एयरपोर्ट कहाँ पे है? चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है भाई? मैं बिजली का बिल पूरा भर रहा हूँ, मैं क्या बताऊँ यार, मैं बैकग्राउंड ब्लैक ही लेके चलता हूँ, ठीक है, मुझे यही पसंद है यार। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर झारखंड इस क्वेश्चन का आंसर है। क्यों मजाक उड़ाते यार आम से मास्टर का, ठीक है। बेंगोन थर्मल पावर स्टेशन जो है कहाँ पे लोकेटेड है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ये बहुत फेमस जो है डिस्ट्रिक्ट है स्टेट का, जिस डिस्ट्रिक्ट के नाम पे रखा गया वो आपको अगर पता हो तो आप आंसर बताएं। दसवें से सात नंबर आए आपके। चलिए तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है असम, इस क्वेश्चन का आंसर है। देखो ये जो दस में से सात वाला चैलेंज था ना, ये आसान था, बेसिक था, सब कर सकते हैं। दस में से आठ लाके देखें, लेट्स ट्राई, ठीक है, लेट्स ट्राई. जितना एमटीएस के लिए ट्राई कर सकते हो उतना बेहतर ट्राई करो। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, इसमें सारे पास होंगे, इसमें पास होना थोड़ा सा मुश्किल। बताइए हमारी जो हार्ट बीट्स होती हैं और जो लंग का जो फंक्शन है वो हमारे ह्यूमन बॉडी के कौन से पार्ट से एसोसिएटेड होता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। हार्ट बीट्स और लंग्स का जो फंक्शन है वो ह्यूमन बॉडी के कौन से, मैंने सुबह भी एक क्वेश्चन कराया था, वो ब्रेन का ही क्वेश्चन था, लेकिन उसका आंसर अलग था, अब आंसर अलग है, ठीक है। आंसर आप सही बताएं। अगर आप ये वाला क्वेश्चन कर रहे हो बेसिकली आपने ब्रेन वाला चैप्टर अच्छे से पढ़ा है, ठीक है। आंसर है मेड्यूला ऑब्लिगेटा, ठीक है। अच्छा आप में से किस किस ने नो योर स्टेट के सारे स्टेट्स पढ़ लिया? आज मैंने झारखंड स्टेट भी डाल दिया था, आज मैंने सुबह दस बजे झारखंड स्टेट भी डाल दिया था, जिसके साथ हमारे बारह स्टेट कवर हो चुके हैं। बारह स्टेट में से आप बहुत सारे क्वेश्चन देख सकते हो, जिसने देख लिए वो यस लिखो, जिसने नहीं देखे वो नो लिखो, कुछ मत लिखो, वो तो वो रहने ही दो, ठीक है। वो फेल ही हो जाओ, पेपर में भी फेल ही होगे, कुछ पढ़ ही नहीं रहे हो, फ्री कंटेंट दे रहे हैं तब भी नहीं पढ़ रहे हो। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, वार्म ब्लडेड एनिमल जो है कौन सा है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। कौन सा वार्म ब्लडेड एनिमल है जल्दी से बताइएगा। भाई फिर कैसे बोले, ऐसे तो बोलेंगे जब कंटेंट एकदम फ्री दे रहे हैं, कह रहे हैं कि दस क्वेश्चन सही होंगे, दस क्वेश्चन मतलब तीस नंबर आएंगे, तब भी नहीं पढ़ रहे तो क्या किया जाए। चलिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का, चमगादड़ इस क्वेश्चन का आंसर है, वार्म ब्लडेड है चमगादड़। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, ये सभी को पता होगा, Sipat super thermal power station, बहुत बार ये क्वेश्चन करा दिया आपको, तो सभी को आता होगा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा, कमेंट करिए जल्दी से बताइएगा, सिपत थर्मल पावर स्टेशन कहां पे लोकेटेड है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, छत्तीसगढ़ इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, चौथा क्वेश्चन, दस में से आठ लाने, कौन सा इसमें से डीकम्पोजर का उदाहरण है जल्दी से बताइएगा, कौन सा डीकम्पोजर का उदाहरण है?
नेचर ने आज फिर दस्तक दे दी हमारी क्लास में। कभी कभी ये हफ्ते में एक बारी नेचर आ जाता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? बैक्टीरिया और फंजाई इस क्वेश्चन का आंसर है। पांचवा क्वेश्चन देखिए, बताइए, हाँ जी, कौन से ऐसे प्लांट्स होते हैं जो पानी की कमी हो तब भी उग जाते हैं? ठीक, कितने मासूम प्लांट है, बिना पानी के उग जाते हैं। बताओ आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? रेगिस्तान वाले, रेगिस्तान वाले, राजस्थान वाले प्लांट उग जाते हैं ऐसे क्या? जेरोफाइट इस क्वेश्चन का आंसर है कि नहीं? ठीक है, आंसर है इस क्वेश्चन का जेरोफाइट। छठा क्वेश्चन देखिए आप सभी के सामने, बताइए यूरिया के, ये क्वेश्चन नहीं करना, ठीक है, ये गलत लिखा हुआ है। गीता गोविंदा के ऑथर कौन है? ठीक है, इग्नोर मारना पिछले क्वेश्चन को, ठीक है। चलिए बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का, गीता गोविंदा के ऑथर किसे, कौन जो है गीता गोविंदा के ऑथर रहे? बड़ा प्रसिद्ध नाम रहा गीता गोविंदा, जयदेव इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। सातवां क्वेश्चन देखिए, ठीक है, वेरगेज जो है ये डांस फॉर्म है कौन सी स्टेट का? ये इजी क्वेश्चन नहीं है, डांस फॉर्म के जो डिफिकल्ट क्वेश्चन है वही मैं लेके आ रहा हूं आपकी स्क्रीन पे। बताइए बेटा, अब आपको वैसे तो पता ही है सुबह नौ शाम को सात टेस्ट ही होता है, दो से लेके तीन तारीख तक टेस्ट चलेगा। दो तारीख को मैं दस दस मिनट वाले सेट भी डालूंगा आपके, ठीक है। सुबह नौ बजे भी दस मिनट वाला पच्चीस क्वेश्चन का सेट होगा, शाम को सात बजे भी। तीन तारीख को भी ऐसे ही करेंगे, ठीक है, फिर नए कोर्सेज लेके आएंगे। आंसर है इस क्वेश्चन का कर्नाटका, इस क्वेश्चन का आंसर। आठवां क्वेश्चन देखिएगा, कौन सी बीमारी वायरस से होती है? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। बेटा मैं कोई रिवीजन नहीं कराऊंगा, मैं टेस्ट करा रहा हूं। खुद आप पीडीएफ से सौ चैप्टर में से जो जो चैप्टर पढ़ना चाहते हैं रिवाइज करें, आपकी इच्छा है, आप अलग अलग तरीके से पढ़ना चाहें पढ़ें, ठीक है। मैं आपको टेस्ट ही करा सकता हूं सिर्फ अभी। आंसर है इस क्वेश्चन का हेपेटाइटिस। हेपेटाइटिस लीवर को इफेक्ट करता है। हेपेटाइटिस एक बीमारी है वायरस की जो लीवर को इफेक्ट करती है। नौवां क्वेश्चन देखेंगे, महात्मा गांधी जी की जो दांडी मार्च की जो मुहिम थी वो किस मूवमेंट का हिस्सा थी? बहुत सरल सवाल, अगर हिस्ट्री का देखें तो बहुत सरल सवाल है इस क्वेश्चन का आंसर के, जल्दी से बताइए। चलिए तो आंसर के इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, इस क्वेश्चन का आंसर है। अच्छा क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन देखिएगा, दसवां क्वेश्चन आप सभी के सामने, दस में से आठ नंबर लाने, कोशिश करें दस में से आठ नंबर लाएं। चौधरी बंसीलाल क्रिकेट स्टेडियम जो है कौन सी स्टेट में? दस में से आठ, फिर दस में से नौ पे फोकस करेंगे, फिर दस में से नौ पे फोकस करेंगे। इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा सारे के सारे आंसर क्या है।
चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? हरियाणा इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, हरियाणा इस क्वेश्चन का आंसर है। ग्यारहवां क्वेश्चन देखिएगा, धौलाधार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है कौन सी स्टेट में है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? देखो अभी हमने ना दस में से आठ वाला किया है, पास या फेल आप बता दें एक बारी, पहले दस में से आठ पास लाए हो कि नंबर आठ की नहीं। अब हम क्वेश्चन दोबारा स्टार्ट कर रहे हैं बाय वन, एक नंबर से है ये। धौलाधार जो है हिमाचल प्रदेश में, एक नंबर का क्वेश्चन है ये, ठीक है। हम दस में से नौ का चैलेंज रख रहे हैं। हम पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, हिमाचल प्रदेश इस क्वेश्चन का आंसर है। नौ नंबर लाने की कोशिश करनी है। दूसरा क्वेश्चन देखिए आप सभी के सामने, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? सोल्डर एक जो है मिश्रित धातु होता है और ये किसका बनता है, किसके कॉम्बिनेशन से सोल्डर बनता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइए, किसके कॉम्बिनेशन से सोल्डर बनता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। और जिसका आगे तक, जैसे मान लीजिए आप एमटीएस दे दो, आप अच्छा परफॉर्म कर जाओ, बढ़िया है, उसके आगे भी बहुत exam आने वाले हैं। हर exam के लिए सेम क्लासेस हैं, सुबह नौ शाम को सात, सेम कंटेंट है, एक बार ही लेना है, सौ चैप्टर पढ़ने, एक बार ही पीडीएफ उठाई उसको पढ़ना स्टार्ट किया, रिवीजन हो जाएगी, ठीक है। आंसर है इस क्वेश्चन का टिन और लेड इस क्वेश्चन का आंसर है। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, विटामिन ई किसमें होता है, इसमें से कौन सा एक विटामिन ई का अच्छा सोर्स है, जल्दी से बताइएगा। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, कौन सा जो है विटामिन ई का अच्छा सोर्स है। बड़ा आसान क्वेश्चन है मेरे भाई, मुझे लगता है सरल सवाल आपकी स्क्रीन पे, आप इस क्वेश्चन का आंसर बता सकते हैं। आंसर है वेजिटेबल ऑयल। चौथा क्वेश्चन, चारकुला डांस कौन सी स्टेट का डांस फॉर्म है? आना चाहिए, आता होगा, मैंने ये डांस फॉर्म करा रखा है तो आपको ये क्वेश्चन आता होगा। जो चीजें मैंने करा रखी है वो तो ऑब्वियसली सारे कर देंगे। आंसर क्या है इस समय पता है क्या है, जितना पिछला पढ़ा है ना उसको एक बारी देख के जाओ, एक बारी देख के जाओ, क्योंकि पिछला पढ़े को ही यूटिलाइज नहीं किया तो आगे नया पढ़ के करोगे क्या। मुझे ऐसा लगता है कि अगर अब आपका exam बिल्कुल नियर बाय है ना, कल है exam, परसों है exam, तरसों है exam, तो आप एकदम नया कंटेंट ना पढ़े, बस पिछला पूरा रिवाइज करें, उसको अटेम्प्ट करके देखें। आंसर उत्तर प्रदेश इस क्वेश्चन का आंसर है। पांचवा क्वेश्चन देखिएगा, कॉमन आईज जो होती है किसी भी आम इंसान की विजिबिलिटी मिनिमम डिस्टेंस कितना होता है, जल्दी से बताइए। ठीक है, किसी भी आम इंसान की विजिबिलिटी या मिनिमम डिस्टेंस जो है वो कितना होता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। पांचवा क्वेश्चन आप सभी के समक्ष, पच्चीस सेंटीमीटर आसान क्वेश्चन, ठीक है। छठा क्वेश्चन देखिए, हजार दोरी पैलेस म्यूजियम कहाँ पे है? जैसे दस में से नौ खत्म होगा, दस में से दस पे आएंगे, दस का दम खेलेंगे, फिर हम बैक सीरीज जाएंगे। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, हजार दोरी पैलेस म्यूजियम कहाँ पे लोकेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का वेस्ट बंगाल इस क्वेश्चन का आंसर है। सातवां क्वेश्चन, कायदे अजाम किसे कहा जाता था, बताइए कायदे अजाम किसे कहा जाता था।
जो आपकी स्पीड इस समय है ना, इस स्पीड से अगर आपने पेपर सोल्व किया ना तो आपको इंग्लिश में बहुत ज़्यादा टाइम मिलेगा। और जब आपको इंग्लिश में अच्छा खासा टाइम मिल गया ना, आप अच्छे से पैराग्राफ सोल्व कर पाओगे, अच्छे से आप जो है जो भी एरर एंड ऑल जो है उसमें, क्योंकि ज़्यादा जल्दीबाजी में वो गलत होते हैं, है ना। पैराग्राफ जल्दीबाजी में हम पढ़ते ही नहीं है, उसको छोड़ के आते हैं। तो आप जीएस में अगर कम समय लगाओगे ना एमटीएस में, तो आप इंग्लिश अच्छे से कर पाओगे। इसलिए मैं थोड़ा सा सोच के चल रहा हूँ कि किस तरीके से आप पेपर बहुत अच्छा करें। आंसर है मोहम्मद अली जिन्ना, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन था सातवां क्वेश्चन। आठवां क्वेश्चन देखिएगा, लंदन में जब ईस्ट इंडिया कंपनी स्थापना हुई उसकी ईस्ट इंडिया कंपनी की, उस समय मुगल एम्परर कौन था? जल्दी से बताइए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। सर कुछ ज्यादा ही फास्ट है, मुझे तो ये स्लो लगता है। सर क्या सोल्व करेंगे जब आता ही नहीं कुछ? आता क्यों नहीं है, पढ़े क्यों नहीं है? पेपर है आपका, आपको ऐसे थोड़ी कि मतलब बस पेपर देने जाना है, कुछ आता होगा तभी तो देने जाना है, पढ़ना चाहिए था ना। आंसर है अकबर जहांगीर लगा के आओगे तो गलत करोगे। जहांगीर के समय में तो ईस्ट इंडिया कंपनी इंडिया आ चुकी थी, बनने की बात हो रही है, ठीक है, है ना। पापा पापा होते हैं ऐसा आपने सुना होगा, तो फिर बस उसी हिसाब से आंसर लगाओ। कंट्री ऑफ पगोडास किस देश को कहा जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा? अभी मैं बहुत सारे कमेंट्स एंटरटेन बिल्कुल नहीं कर रहा जो ये कह रहे हैं कि सर चीज़ें नहीं हो पा रही। क्यों नहीं हो पा रही यार, पढ़े क्यों नहीं तुम? पेपर है तुम्हारा दो तारीख से। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? लेकिन हाँ, इस पेपर के अलावा, एमटीएस के अलावा किसी और एग्जाम की बात करोगे जिसमें समय है तो मैं ज़रूर आपका जो है कमेंट भी एंटरटेन करूंगा, उसके लिए कुछ करूंगा भी। और सबसे ज़रूरी तो आपके लिए है कि क्लासेस लेते रहें, सौ चैप्टर पढ़ें पूरा, जितना पढ़ सकते हैं उतना पढ़ के जाएं। अभी भी अगर आप दो दिन पढ़ लोगे ना तब भी हो जाएगा कुछ। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? दसवें क्वेश्चन का बताइए, सीरिया की कैपिटल करेंसी क्या है? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का बताइएगा, सीरिया की कैपिटल करेंसी क्या है बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। सर आपकी गर्लफ्रेंड नहीं है क्या जो आप संडे को भी क्लास लेते हो? भाई ये कौन सा तुक हुआ यार, है ना, गजब गजब साइंस लगाए हो। मतलब वो संडे तुम्हारा, अगर तुम्हें वो वाला क्वेश्चन आ जाए ना, वो स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन, अजम्पशन एंड स्टेटमेंट, तुम तो बड़ी जल्दी गलत करके आओगे। <laughs> क्यों मतलब ये साइंस तो बनती नहीं यार। जो मतलब संडे को क्लास ले रहे हैं उनका कुछ हो नहीं सकता क्या? गजब हो यार। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? डेमस्कस और पाउंड इस क्वेश्चन का आंसर है। चलिए दस में से दस नम, दस में से नौ नंबर, दस में से नौ नंबर देखो अब 10 में से 9 नंबर नहीं आए तो है तो तुम्हारे बुरे हाल, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, 10 में से 10 ला के देख लो, कोशिश करके देखते हैं, 10 में से 10 लाते हैं, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन आप सभी के समक्ष, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। पहले क्वेश्चन का आंसर पेंगुनी उत्तरम। यहां 10 में से 10 गेम खेलता है, अगर जो बच्चा इधर 100% एक्यूरेसी लेके आ रहा है वो पेपर में कैसे नहीं अच्छा परफॉर्म करेगा यार। जो इधर 100% एक्यूरेसी लेके आ रहा है, 10 में से 10 लाना मतलब 100% एक्यूरेसी है बच्चे की। पेपर में अगर 70% भी होगी तब भी सिलेक्शन होता है। पता है तुम्हें पेपर का हिसाब 70 से 80% एक्यूरेसी है आपकी, तो आपका सिलेक्शन पक्का। चलिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का, तमिलनाडु इस क्वेश्चन का आंसर है। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, आयोडीन जो है, रेडियो एक्टिव आयोडीन जो है कौन सी डिसीज का ट्रीटमेंट के लिए काम में आता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? बड़ा सरल सवाल है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, इजी क्वेश्चन। चलिए बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का। डिसीज ट्रीटमेंट, रेडियो एक्टिव आयोडीन के लिए जो ट्रीटमेंट है वो को, कौन सी डिसीज का ट्रीटमेंट होता है? थायराइड, सॉल्ट, ठीक है, टाटा टी, टाटा टी नहीं, टाटा सॉल्ट, <laughs> हाँ सॉल्ट। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का। दूसरा क्वेश्चन हुआ ना, तीसरा क्वेश्चन देखिए बताइएगा, पोलियो वैक्सीन का डिस्कवरी किसने किया था? जल्दी से बताइएगा, पोलियो वैक्सीन का डिस्कवरी मेरे भाई किसने किया था? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइए। माहौल बना हुआ है टेस्ट का, आप अच्छे से परफॉर्म करें क्योंकि ये जरूरी है, ठीक है। और सुबह 9 बजे भी आए, 40-40 मिनट में आप इतनी, इतने एफर्ट मारते हो ना कि पेपर वाले दिन इसका रिजल्ट मिलेगा, गारंटेड। आंसर है इस क्वेश्चन का जोन सॉक, इस क्वेश्चन का आंसर है। चौथा क्वेश्चन देखिएगा, बैटल 1857 की जो बैटल थी, ठीक है, उसमें कौन से व्यक्ति ने पार्टिसिपेट नहीं किया होगा? बड़ी बेसिक बात है कि इन्होंने पार्टिसिपेट उस समय तो नहीं किया होगा, ठीक है। बड़ा बेसिक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। जैसे जब, जब भी हमारे 10 में से 10 खत्म हो गए ना, फिर हम ना चैलेंज करेंगे 6 में से 6 वाला, 5 में से 5 100% एक्यूरेसी के, 4 में से 4, ये वाले 3 चैलेंज करेंगे। ये फाइनल चैलेंज होंगे। इन 3 चैलेंज में से कोई भी एक आप अगर पास करते हैं तो आप अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। चलिए आंसर भगत सिंह है, भगत सिंह जी है। एक और क्वेश्चन देखिए, निमार उत्सव कौन सी स्टेट का है, ठीक है। जैसे ये उत्सव के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। एक तो एक आसान सा क्वेश्चन हो गया निमार उत्सव, राजगीर उत्सव भी होता है, है ना, वो भी बड़ा प्रसिद्ध है, उस पर भी क्वेश्चन आता है। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है मध्य प्रदेश, इस क्वेश्चन का आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, पांचवा क्वेश्चन, धमेक स्तूपा। आपसे ज्यादातर सांची स्तूपा पूछा जाता है, बच्चे आंसर सांची स्तूपा का बिल्कुल सही लगाते हैं, लेकिन धमेक स्तूपा आते ही गलती कर देते हैं। अब आप भी कर रहे हो क्या वो गलती? क्या धमेक स्तूपा कहाँ पे है बताओ? वेयर इज धमेक स्तूपा, बताइए, वेयर इज धमेक स्तूपा? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
चलिए, तो धमेक स्तूपा कहाँ पे है? तो दोस्तों आंसर है यूपी में। कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश। छठा क्वेश्चन आप सभी के सामने, ठीक है, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है ये भी। वुल का सब्स्टिट्यूट क्या होगा? ठीक है, वुलन क्लोथ जो होता है ना, जो वुल होता है, ठीक है, उसका सब्स्टिट्यूट, ऊन का जो सब्स्टिट्यूट क्या हो सकता है, सर्दियों में क्या यूज कर सकते हैं? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलो, तो ये आसान क्वेश्चन है, ठीक है बेटा, मैंने कंटेंट अपने भरोसे पे दिया है। जो मैंने सौ चैप्टर बच्चों को कहा है ना कि आप दो दिन भी आपके पास है आप पढ़ो, मैंने कंटेंट अपने भरोसे पे दिया है, इस भरोसे पे दिया है जो मुझे रिव्यूज मिले हैं अभी तक। आप मेरे Telegram Aman sir wifistudy official पे जाके ना ऊपर तक देखो, मार्च तक रिव्यूज ही रिव्यूज है। इतने रिव्यूज आए हैं क्योंकि भाई बच्चों ने परफॉर्म किया है, मेहनत करी है, कंटेंट पढ़ा है। सौ चैप्टर आपका सिलेक्शन कराएगा, चाहे आप उसे दो दिन पढ़ के चले जाए, ठीक है, लेकिन अच्छे से पढ़े। नायलन इस क्वेश्चन का आंसर है। छठा क्वेश्चन देखिएगा, ब्लैक पगोडा टेम्पल जो है कहाँ पे लोकेटेड है? आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ब्लैक पगोडा टेम्पल जो है ये कौन सी स्टेट में है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? आसान क्वेश्चन है, कौन से टेम्पल्स को कहा जाता है? ठीक है, आंसर है इस क्वेश्चन का उड़ीसा है, सन टेम्पल को कहा जाता है, बेसिकली सन टेम्पल को कहा जाता है, है ना, सन टेम्पल को कहा जाता है, कोणार्क सन टेम्पल को। देवी अहिल्या होलकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पे? होलकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पे लोकेटेड है? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए बताइए सर, बहुत सी क्लासेस नहीं हो रही, हमारी हो रही है ना यार, जीएस पढ़ो ना <laughs> बढ़िया से, और क्या करोगे पढ़ के। मध्य प्रदेश इस क्वेश्चन का आंसर है। आठवां क्वेश्चन देखिएगा, बड़ा प्यारा क्वेश्चन, अनफर्टिलाइज ह्यूमन एग जो है वो एक्स क्रोमोसोम होता है, मुश्किल है क्वेश्चन, वाई क्रोमोसोम होता है या फिर एक एक्स क्रोमोसोम एक वाई क्रोमोसोम या दोनों एक्स क्रोमोसोम, सोच समझ के लगाना, आंसर गलत हो जाएगा नहीं तो। ये जीवन का ज्ञान है, बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है। अनफर्टिलाइज्ड, अनफर्टिलाइज्ड कौन सा होगा जल्दी से बताइएगा। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, वन एक्स क्रोमोसोम, क्योंकि ये अनफर्टिलाइज है, इसके साथ वाई जुड़ेगा तो ये फर्टिलाइज होगा। इवन कोई कहेगा सर एक्स एक्स भी जो है हो सकता है, नहीं हो सकता भाई, एक्स एक्स भी तो फर्टिलाइज हो सकता है, जिससे एक गर्ल गर्ल बेबी जो है बोर्न हो सकते हैं। तो एक्स एक्स का और एक्स वाई का फंडा तो अलग ही हो गया ना, तो ध्यान रखें क्वेश्चन आपको मिल सकता है, और ओनली वाई कुछ होता ही नहीं, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, नौवां क्वेश्चन देखिए, बताइए आंसर। थोल लेक जो है कौन सी स्टेट में? ये क्वेश्चन फंसने वाला था पिछले वाला। जब मैं दस में से दस पूछता हूं या मैं आपसे छह में से छह पूछ रहा हूं या पांच में से पांच पूछ रहा हूं, तो उसमें दो तीन क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आप नहीं छू सकते। यही चैलेंज है, ठीक है, यही चैलेंज है। थोल लेक जो है, अभी मैं आपसे छह में से छह पूछूंगा, फिर मैं आपसे पांच में से पांच पूछूंगा, चार में से चार पूछूंगा, बैक में जाएंगे एकदम देखते हैं, ठीक है। आंसर क्या इस क्वेश्चन का गुजरात में। दसवां क्वेश्चन आप सभी के सामने बताइएगा, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है।
कैमरे का कौन सा ऐसा पार्ट है जो हमारे रेटिना की तरह काम करता है? मतलब हमारा जो रेटिना का, आंखों में रेटिना का काम है, वही काम कैमरे में इस इस चीज का है। बताइए क्या है, कमेंट करिए जल्दी से बताइएगा। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, फिल्म इस क्वेश्चन का आंसर हो गया, ठीक है। दस में से दस लाए हो कोई सा, कोई नालायक बच्चा जो दस में से लाए लाए हो, बाकी होशियार बच्चे लिखो फेल। <laughs> ठीक है, होशियार बच्चे जितने भी हैं हमारी क्लास में सारे लिखो बड़े वाला फेल, जो नहीं ला पाए वो होशियार बच्चे हैं, है ना, वो लिखो फेल। और जो नालायक बच्चा है वो लिखो पास, जो दस में से दस ले आया है, ठीक है। सारे होशियार बच्चे फेल लिख दो, जितने होशियार बच्चे हैं, ठीक है, जल्दी से लिखो। फिर हम रिवर्स जो है सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, छह में से छह लाएंगे, पांच में से पांच लाएंगे, चार में से चार लाएंगे। जो बच्चा इन तीन में से कोई एक चैलेंज क्रॉस करेगा वो जीत गया, वो सिकंदर, बाकी सारे, ठीक है, महासिकंदर। समझ रहे हो क्या कहना है, समझ रहे हो? चलिए तो पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने छह में से छह का, जाम्बिया की कैपिटल करेंसी क्या है, जल्दी से बताइए। बेटा कुछ नया नहीं किया जा सकता इस समय, अगर आप मेरे टेस्ट ही नहीं क्रॉस कर पा रहे तो क्या ही करोगे। मैं सिंपल कहता हूं, मैं इतने दिनों से टेस्ट करा रहा हूं, इतने चैलेंजेस मैंने कराए, तुम अगर वो नहीं क्रॉस कर पा रहे, क्या दिक्कत है, क्या कहाँ पे फंस रही है बात जो तुम मेरे टेस्ट नहीं क्रॉस कर पा रहे। आंसर क्या है, जाम्बिया का लुसाका, और ये है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, मेटाबॉलिज्म का क्या मतलब है, फंसने वाला क्वेश्चन है, ठीक है, फंसने वाला क्वेश्चन है, जल्दी से बताइएगा। किसी भी चीज में बहुत ज्यादा एक्सपेरिमेंट करने से कुछ नहीं होता, कभी-कभी सिंपल चीजें ज्यादा अच्छा काम करती हैं, ध्यान रखना इस चीज का, ठीक है। बहुत सिंपल चीजें बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देती हैं, अगर आप एक्सपेरिमेंट करोगे तो फेल हो सकते हो। The simple thing is revision, practice, revision, practice, revision, practice, उसके अलावा कुछ भी नहीं। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? एनालिसिस। देखो मेटाबॉलिज्म का मतलब होता है एनालिसिस और कैटालिसिस दोनों। अब जो बच्चा सिर्फ एनालिसिस लाया, कैटालिसिस लाया, वो गलत तो करेगा ही भाई। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, करेक्टली मैच कौन सा है, बताइए। अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा मुश्किल है, अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए। एनालिसिस दो तारीख को अगर जिसका पेपर हो मुझे क्वेश्चन भेज देना भाई, मैं कुछ एनालिसिस के क्वेश्चंस वीडियोस जो है बनाऊंगा, ठीक है। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का खजुराहो चंदेलास इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। चौथा क्वेश्चन देखिएगा, डेसिबल किसकी यूनिट है, जल्दी से बताइएगा, डेसिबल किसकी यूनिट है, जल्दी से बताइए। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, डेसिबल किसकी यूनिट है?
चलो तो इस क्वेश्चन का देखो, डेसिबल साउंड की यूनिट है ये तो पता ही है। अब साउंड में क्या इंटेंसिटी या फ्रीक्वेंसी? आंसर है इस क्वेश्चन का इंटेंसिटी। इंटेंसिटी इस क्वेश्चन का आंसर है। पांचवा क्वेश्चन देखिएगा, ये क्वेश्चन फंसाएगा, मैं थोड़ा सा स्क्रीन से हट जाता हूं क्योंकि ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल, हालांकि मुश्किल इतना नहीं है, आपने टेंथ क्लास एनसीईआरटी पढ़ी होगी ना, आपने इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर पढ़ा होगा, आपको आता होगा कि भैया फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल से हम क्या डिटरमाइन करते थे, क्या डिटरमाइन किया जाता था। इस क्वेश्चन का आंसर है कि उससे हम जो है करंट का डायरेक्शन जो है वो डिटरमाइन करते थे, करंट का डायरेक्शन डिटरमाइन करते थे। छठा क्वेश्चन देखिएगा, वर्ल्ड चेस फेडरेशन के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है, जल्दी से बताइएगा। वर्ल्ड चेस फेडरेशन के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए तो ये आसान है क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, लुजैन स्विट्जरलैंड इस क्वेश्चन का आंसर है। देखो मैंने आपसे छह में से पूछे छह का, कोई पास किया है तो लिखो पास, ऑन सीरियस नोट लिखो पास हो या फेल हो, क्योंकि लास्ट के तीन चैलेंज बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर आप पास हो रहे हो तो अच्छी बात है, नहीं हो रहे तो बड़ी बुरी बात है, ठीक है। छह में से छह नहीं आए तो कोशिश करेंगे पांच में से पांच लाएं, और पांच में से पांच या चार में से चार तो एटलीस्ट लेके आना, ठीक है। लेट्स सी कौन लेके आ रहा है पांच में से पांच। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, श्रीलंका की कैपिटल करेंसी, आसान क्वेश्चन है यार, हमारा मित्र देश है, पास में ही है श्रीलंका, इसमें क्या दिक्कत है, जल्दी से बताइए। अक्षय कुमार भी हुआ है श्रीलंका। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, तो भैया ये है श्री जयवर्धने और कोटे और रुपी, ठीक है। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, आसान क्वेश्चन, येलो रेवोल्यूशन किससे संबंधित है? Easy, very very easy question, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। मैं अभी आपको, अच्छा एक चीज के लिए आप यस लिख देना, मैं आपको दो तारीख को जो दस मिनट के टेस्ट कराऊंगा पच्चीस आउट ऑफ पच्चीस चैलेंज में, सुबह नौ शाम को सात, और तीन तारीख को भी दस मिनट का टेस्ट कराऊंगा, जानबूझ के कराऊंगा, कराने को मैं लाइव करा सकता हूं, कराने को मैं लंबी क्लासेस करा सकता हूं, मैं फाइनल चार टेस्ट करवाऊंगा आपको, फाइनल चार टेस्ट जिससे आप परफॉर्मेंस देखेंगे आपकी, ठीक है। पता चल जाएगा हमें कौन कितना एमटीएस निकालेगा। कर पाओगे यस लिखना एक बारी, जो दस दस मिनट टेस्ट देने जरूर आओगे दोपहर दो तारीख को और तीन तारीख को सुबह नौ शाम को सात छोटे छोटे टेस्ट होंगे, यस लिखना। मेरे Telegram Aman sir wifistudy official पे समय पे वीडियोस आएंगी, समय पे टेस्ट आएंगे, टेस्ट का लिंक आपको मिलेगा, उस टेस्ट के लिंक पे समय पे आना, टाइमिंग ध्यान रखना, क्योंकि मैं चाहता हूं बढ़िया से आप परफॉर्म करें। आंसर है ऑयल सीड, इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन देखिए, बताइए आंसर, गाजीपुर उत्तर प्रदेश में कौन सी नदी किनारे, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा जल्दी से बताइए, गाजीपुर उत्तर प्रदेश में है कौन सी नदी के किनारे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो गाजीपुर जो है गंगा नदी के किनारे है। चौथा क्वेश्चन देखिएगा, जो बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, Which type of radiation is absorb by upper layer of atmosphere. थोड़ा मुश्किल भी है। जो एटमॉस्फेयर की अपर लेयर है उससे कौन से रेडिएशन एब्जॉर्ब होते हैं, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कौन से रेडिएशन एब्जॉर्ब होते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए। अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन आप सभी के सामने, बताया आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलो तो अरे जा कहीं नहीं रहा मेरे भाई, आपका टेस्ट मैं खुद देख रहा हूँ, ठीक है, मैं खुद टेस्ट दे दूंगा आपके साथ, ठीक है। कमेंट पे मैं अपना नाम चैट पे पिन कर दूंगा, मैं अपने आंसर खुद दूंगा, ठीक है। वैसे तो मेरा ही टेस्ट होगा, मुझे सब आता होगा, लेकिन मैं दे दूंगा साथ में, ठीक है। मैं आपका साथ निभा लूंगा थोड़ा सा। आप बस ये देखना कि अगर मैं 25 में से 25 क्वेश्चन सोल्व कर रहा हूँ, आप 22 करें, 23 करें, 24 करें, ठीक है। आंसर क्या है? इंफ्रारेड इस क्वेश्चन का आंसर है। पांचवा क्वेश्चन देखिए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, आमिर खुसरो का असली नाम क्या है? देखो पर्पस होता है हर चीज का, ऐसा नहीं कि मैं अगर चीजें, अगर किसी दिन 10 मिनट की क्लास ले रहा हूँ, किसी दिन मैं 2 घंटे की क्लास ले रहा हूँ, उसमें कुछ फर्क है। पर्पस है, टेस्ट है। अभी हम लाइव करा रहे हैं, उस दिन हमें थोड़ा सा क्विक टेस्ट चाहिए आपका, तो हम देख लेंगे उसमें। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आमिर खुसरो का असली नाम है अब्दुल हसन, ठीक है। 5 में से 5 हुए, आप पास हुए क्या? आप पास हुए? जल्दी से लिखना यस सर हम पास हो गए, ठीक है। नहीं हुए तो लिखो यस सर हम फेल हो गए, ठीक है। अचीवमेंट, फेलियर, ठीक है, फेलियर। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, 4 में से 4 का चैलेंज स्टार्ट करते हैं। पास फेल तो आप होते रहेंगे, एफर्ट्स लगाएं, एफर्ट्स लगाएं, परफॉर्मेंस अपनी अच्छी करने की कोशिश करें। वर्ल्ड रेडियो डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। वर्ल्ड रेडियो डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा, कमेंट करिए, बताइए आंसर क्या है। सब फेल हैं, लगता तो नहीं है सब फेल हैं। फेल हैं तो 2 दिन हैं, 100 चैप्टर पढ़ लो, जो जो फेल है, और जो जो पास है ना वो भी पढ़ लो, कुछ कर लो यार, ठीक है। अपनी मेहनत बर्बाद मत करो। 10-15 चैप्टर भी रिवाइज करोगे तब भी कुछ होगा। दिल का रेडियो बजाओ 13 फरवरी को, ठीक है, 14 फरवरी से पहले। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, को बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, ये फंसता है क्वेश्चन। कौन सा ऐसा दिल्ली सुल्तान था जिसने जजिया टैक्स लगाया था ब्राह्मण्स पे? बताइए, जजिया टैक्स ब्राह्मण पे लगाने वाले सुल्तान का नाम बताएं, ठीक है। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है दोस्तों, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? जजिया टैक्स ब्राह्मण्स पे लगाने वाले दिल्ली सुल्तान का नाम बताएं। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर फिरोज तुगलक इस क्वेश्चन का आंसर है। सोच समझ के लगाओ आंसर। फ्यूज वायर की क्या क्वालिटी होती है बताइए? फ्यूज वायर जो होता है वो उसमें क्या ऐसी खास बात है जिस वजह से हम किसी भी अप्लायंस से पहले फ्यूज लगाते हैं? सोच समझ के आंसर लगाओ। साइंस के क्वेश्चन पे तो अच्छे से परफॉर्म करो। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइए, कमेंट करें, बताएं आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है।
चलो मेरे भाइयों, आंसर है इस क्वेश्चन का लो मेल्टिंग पॉइंट होता है, हाई रेजिस्टेंस होता है, इस वजह से फ्यूज वायर को लगाया जाता है, ठीक है। चौथा क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, देखो ब्रिटिशर्स को सबसे ज्यादा रोकने की कोशिश किसने करी? अच्छा, आप में से कौन कौन, अब यस लिखना, जो मेरे कहे पे मुझ पे भरोसा करके सौ चैप्टर स्टार्ट कर चुका है, स्टार्ट कर चुका है। अगर आपने कल भी स्टार्ट किया तब भी यस लिखो, एक बार ही लिखो कि सर हाँ हमने सौ चैप्टर पढ़ना स्टार्ट कर दिए, अब हमें कोई रोक नहीं सकता। एक बार यस लिख दो, सर सौ चैप्टर स्टार्ट किए। ये मैं उस उन बच्चों के लिए कर रहा हूं जो नहीं किए, वो जानो कि आप कैसे पीछे रहोगे, किस वजह से पीछे रहोगे उन बच्चों से जिन्होंने ये पढ़ना स्टार्ट कर दिया। मैं आपको अश्योरिटी दे रहा हूं, मेरे कंटेंट से क्वेश्चन बनेंगे, आप उनमें से एटलीस्ट दस चैप्टर पंद्रह चैप्टर पढ़ लें। अगर आप आज भी स्टार्ट करते हैं तब भी दस पंद्रह चैप्टर हो जाते हैं। टॉप के दस पंद्रह चैप्टर आप जो लगता है एग्जाम में बार बार आते हैं वो पढ़ लें। नेशनल पार्क, बहुत सारे चैप्टर हैं सौ चैप्टर में, सारे चैप्टर, और ज़्यादातर बच्चे यस हैं क्योंकि मेरे को पता है बच्चे मेहनत कर रहे हैं। सिखिज्म इस क्वेश्चन का आंसर है। पांचवा क्वेश्चन, चार क्वेश्चन हो गए, ठीक है। अभी मैंने आपको जो चैलेंज कराया है चार क्वेश्चन का काफी है, ठीक है। अभी जो चैलेंज होने थे आज के, ये आपके सामने ये जो सौ चैप्टर है ना, ये आपको बीच मझधार से उठा के नैया पार लगा सकता है आपकी। ध्यान रखना, अगर आप अभी भी डूब रहे हो, ये सौ चैप्टर में से आप एटलीस्ट दस चैप्टर आज उठा लो। और मैंने तो ऐसी अपॉर्चुनिटी दे रखी है जो कोई और दे नहीं सकता। आप खुद जाएं मेरे Telegram Aman sir wifistudy official पे, एक बार ही सर्च कर लें Aman sir wifistudy official, एक बार ही देखें कि सर ने क्या अपॉर्चुनिटी दे रखी है और जिससे हर बच्चा इसे पढ़ पा रहा है। ये ऐसा कंटेंट है, history, polity, geography, economic, science, static GK सब कुछ इसमें है। अगर आप आगे तक कोई एग्जाम करना चाहते हैं, ये कंटेंट काफी होगा। ये सौ चैप्टर में से ही आएगा जो आएगा। इसमें से आप अभी के लिए दस चैप्टर पढ़ लें, कोई से टॉप टेन चैप्टर पढ़ लें जो आपको लगता है कि यार हाँ इनको पढ़ा जा सकता है, उनको पढ़ के पेपर में जाएं, परफॉर्म करने की कोशिश करें। अगर आपने अभी तक स्टार्ट नहीं किया, जो स्टार्ट कर देगा वो आगे तक किसी भी एग्जाम के लिए क्रैक कर जाएगा, ठीक है। Telegram Aman sir wifistudy official है, इस पे जाना है, Telegram Aman sir wifistudy official पे कंटेंट पढ़ना है और एफर्ट लगाने थोड़े बहुत, ठीक है। चलिए अब मिलते हैं आप सभी से सुबह नौ बजे आपकी क्लास होगी। सेशन को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks a lot for watching. चलिए <clears throat> भाई कैसेट थोड़ी है यार, चालीस मिनट तक ही बजाऊंगा भाई। जब कंटेंट हमारा चैलेंज खत्म हुआ, अब आपकी जो बात है वो हमने कर दी, ठीक है, चैलेंज खत्म हो गया, अब आप पढ़ें सो चैप्टर, वो भी नहीं पढ़ेंगे तो क्या किया जाए फिर, ठीक है। चलिए धन्यवाद आप सभी।